हेलो फ्रेंड्स, मैं होगा और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana में जो किसान भाई नवंबर और दिसंबर में ऑनलाइन आवेदन किए थे उनको जो है बहुत जल्द पैसा मिलने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं नए किसान भाई भाई हो जाइए तैयार, नवंबर और दिसंबर में ऑनलाइन आवेदन किए हैं तो इस दिन मिलेगा दो हज़ार रुपये किस्त का पैसा। तो नवंबर और दिसंबर में जो किसान भाई ऑनलाइन आवेदन किए थे उनका जो है बहुत जल्द पैसा आने वाला है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि नए किसान भाई जो है नवंबर और दिसंबर में ऑनलाइन आवेदन किए थे उनको कब तक पैसा मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक किसान भाई का स्टेटस दिखाते हैं जो नए किसान भाई हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले pm kisan के ऑफिशियल वेबसाइट pm kisan dot G O V dot in पर आना होगा। इसमें आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है बेनिफिशरी स्टेटस का, इसमें आपको क्लिक करना होता है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। तीनों में से किसी एक को डालने के बाद जब आप गेट डाटा पर क्लिक करते हैं तो आपका स्टेटस होने लगता है। चलिए उस किसान भाई का स्टेटस दिखाते हैं जो नए किसान भाई हैं दिसंबर में रजिस्ट्रेशन किए। आप देख सकते हैं उस किसान भाई का स्टेटस हम लोग बेनिफिशरी स्टेटस ओपन कर लिए हैं। यहाँ पर पूरा डिटेल्स उनका दिया हुआ है, आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन डन, रजिस्ट्रेशन स्टेटस में एक्टिव, इनएक्टिव, एक्टिव। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डेट आपको देखने को मिलेगा आठ बारह दो हज़ार बीस। यहाँ पर आधार नंबर वेरीफाई है, पेमेंट मोड अकाउंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं pfms स्टेटस में response pending at PFMS bank for account validation, मतलब इनका हो जाता है कि इनका जो फॉर्म है उनका बैंक जो है pfms अभी जो है pfms बैंक पर रिस्पॉन्स पेंडिंग है, अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है, जिस कारण से अभी यहाँ पर इनका pfms रिस्पॉन्स डेट नहीं मिला है। तो आपको बता दें इन किसानों का यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी तक इनको एको किस्त का पैसा नहीं मिला है, नए किसान है तो इनका जो है अभी तक पैसा भी नहीं आया और इनका pfms वेरीफाई नहीं हुआ है। तो नए किसान जितने भी हैं उनका जब तक pfms वेरीफाई नहीं हो जाता है, pfms बैंक एक्सेप्ट नहीं कर लेता है, farmer record has been accepted by PFMS bank लिखा हुआ है यहाँ पर जब तक नहीं आता है तब तक यहाँ पर रिस्पॉन्स डेट नहीं आएगा और उस रिस्पॉन्स डेट जितना दिन तक नहीं आएगा उतना दिन तक यहाँ पर उनको किस्त नहीं मिल सकता है। तो अगर आप भी नए किसान हैं, आपका भी pfms एक्सेप्ट नहीं हुआ है अभी तक, तो आपको भी जो है पैसा अभी नहीं मिलेगा। पैसा लेने के लिए कुछ दिन वेट करना होगा, आपका pfms वेरीफाई होगा, उसके बाद आपके पेमेंट स्टेटस में ऑप्शन आएगा, पहले वेटिंग फॉर अप्रूवल, फिर आरएफटी, फिर एफटीओ, उसके बाद आपके अकाउंट में पैसा आएगा। तो अभी जो है pfms एक्सेप्ट होने में यहाँ पर एक सप्ताह से पंद्रह दिन यहाँ पर टाइम लग जाएगा इन किसानों का, जो नए किसान है। बहुत सारे किसानों का दो से तीन दिन का हो जा रहा है, तो मिनिमम आपको एक सप्ताह रखना है और मैक्सिमम पंद्रह दिन। मिनिमम एक सप्ताह के अंदर आपका हो जाएगा और आपका जो है pfms वेरीफाई जैसे ही होगा आपका यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन में आ जाएगा, पेमेंट स्टेटस में एक ऑप्शन आ जाएगा वेटिंग फॉर अप्रूवल, फिर आपका आरएफटी, फिर वेट जो है एफटीओ। तो वेटिंग फॉर अप्रूवल मतलब आपका राज्य से अनुमोदित की प्रतीक्षा की जा रही है, मतलब आपका जो है फॉर्म वो राज्य में अभी वेरीफाई नहीं हुआ, जैसे ही वहाँ से वेरीफाई होगा आरएफटी आएगा, रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफ़र, मतलब आपका फॉर्म जो है एक्सेप्ट कर लिया गया है, आपका रिक्वेस्ट भेजा गया है सेंट्रल को, आपको पैसा बहुत जल्द आपके अकाउंट में दिया जाएगा। उसके बाद एफटीओ आएगा, एफटीओ मतलब फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर दिया जाता है, तब आपके अकाउंट में दो हज़ार रुपये किस्त जो है ट्रांसफ़र होता है। तो ये प्रोसेस है पैसा आने का। तो नए किसान हैं, इनका जो है जनवरी के पंद्रह तारीख के बाद ही इन किसानों को पैसा मिल सकता है। तो अगर आप भी नए किसान हैं तो आपको भी वेट करना है। अभी जन जो है दिसंबर चल रहा है, दिसंबर का पंद्रह तारीख पार हो गया, आज सोलह तारीख है, तो आपको जो है और एक महीना का वेट करना है, तभी आपको पैसा मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपको तुरंत पैसा मिल जाएगा। आप नए किसान हैं क्योंकि कुछ दिन पहले ही आप जो है अप्लाई किए थे, एक सप्ताह पहले ही अप्लाई किए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ बारह दो हज़ार बीस, तो एक सप्ताह पहले अप्लाई किया हुआ है, इसलिए इनको जो है और एक महीना का वेट करना है, तभी इनको पैसा मिलेगा। तो अगर आप भी नए किसान हैं तो आप भी अपना बेनिफिशियरी स्टेटस चेक कीजिए, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। अगर pfms रिस्पॉन्स डेट मिल चुका है तो आपको बहुत जल्द पैसा मिलेगा, अगर नहीं मिला है तो कुछ दिन वेट करना होगा। तो फ्रेंड्स आज के इस video में बस इतना ही। video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। video अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए, और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। आज की इस video में बस इतना ही। थैंक्स।